स्टुडेंट्स हमने देखा पेट्रोलियम हमें कहां से मिलता है सी के अंदर से मिलता है वहां से वैल बनाया जाते हैं और वहां से पेट्रोलियम को निकाला जाते है तो उस पेट्रोलियम को आप बहुत है कि ओल ओल निकाल रहे हैं तो ओल जो होता है उसको हम बोलेंगे यहा आगे further process होता है वो बोलते है fractional distillation of petroleum जिसको बोलेंगे एक और refining की जाती है उस petroleum से आगे further बहुत सारी चीज़ें निकाली जाती है और जिनका आगे भी बहुत जगा पर use होता है petroleum सिर्फ आपका petrol के लिए नहीं होता है actual में petrol के लिए petroleum हम बोलते हैं actual में ये crude oil होता है कच्चा तेल चीक है इस petroleum से petrol भी निकलता है इसलिए इसको petrol बोलते हैं तो ये जो crude oil है इससे बहुत सारी चीज़ें निकलती है और फिर आगे बहुत सारे जगा पर इंडस्ट्री में या किसी और automobiles में इनका use होता है तो refining करने के लिए एक ये fractionating column बनाया जाता है column ऐसे vertical tower है ये tower बनाया जाता है जिसमें आप देख सकते हैं different different temperatures यहां mention है different different temperatures हैं जीक है different temperatures और इस actual में इस fractionating column में क्या करते हैं oil को main process क्या है oil को vapors में convert करते हैं और ये vapors को condense करते हैं और फिर liquid बना एक liquid बन जाएगा oil को vapors में convert करेंगे oil को vapors में convert करेंगे then उनको condense करेंगे ठंड़ा होने के बाद वो क्या बन जाएगा एक liquid और उस लिक्विड को आप निकाल लेंगे या ले लेंगे और उसको आगे फर्दर यूज करेंगे तो यह पूरा एक प्रोसेस चलेगा यहां पर जब ओयल कोवेपरेश में कनवर्ट करेंगे ओविसली वह टेंपरीचर करेंगे तो यह जो वेपर हैं यह ऐसा नहीं कि आपको एक मिलेंगे आप डिफ्रेंट डिफ्रेंट टेंपरीचर से वेपर्स बनाएंगे चिकर है और उन वेपर जोंदेंज Cake लिकुड लेंगे अब यहां पर जो भी चीज़ें आपको मिलेंगी, यह जो यहां Blue Pen से यहां लिखऊ हैं, यह जो भी चीज़ें मिलेंगी यह different boiling point पर मिलेंगी different boiling point मतलuzz, सबका अपना different boiling point है कि इनके vapors, कि किसी के 20 degree Celsius पर vapors बन रहे हैं, किसी के 120 degree Celsius पर vapors बन रहे हैं, इस तरह से या एक basic example समझाया जाए जैसे आप school bus में जाते हो तो आपके घर से 1 km के distance पे कोई ना कोई student बैठता होगा ठीक है तो वही चीज है जब आप oil को गरम करना start करेंगे हीट करना start करेंगे तो पहले temperature 0 degree Celsius है ठीक है धीरे धीरे वह temperature increase होगा जीरो से वह धीरे धीरे increase होगा 10 20 अब 10 पे कुछ वेपर्स कुछ वेपर्स जो है petroleum के अंदर petroleum एक complete oil है इस oil में कुछ ऐसी चीजें होंगी जो 10 degrees Celsius पे वेपर्स बन जाएगी फिर देन temperature further increase करेगा सबस्थ 20 20 तो यानि petroleum इस crude oil के अंदर इस oil के अंदर कुछ ऐसी चीजें है जो सिर्फ 20 degrees Celsius पे वेपर्स बनाएगी या हीट होगी ठीक है same way जैसे जैसे temperature increase करेगा जैसे 260 degrees Celsius है तो इस oil के अंदर कुछ ऐसी चीजें है कुछ ऐसे प्रोड़क्ट प्रेजेंट है जो 260 degrees Celsius पे ही वेपर्स बनाएगी यानि सबका different different आपका boiling point होगा सबका boil होने का temperature temperature different होगा तो यही इस refining में हम करेंगे तो जैसे ही ओयल को आपने गर्म किया हीट किया हीट किया तो क्या हुआ 20 degrees Celsius पे अभी temperature कम है 20 degrees Celsius है तो 20 degrees Celsius पे कुछ वेपर्स उपर की तरफ जाएंगे वेपर्स जब राइस करेंगे किस साइट जाएंगे उपर की तरफ जाएंगे उपर जैसे जाएंगे अभी आप हीट यहां से कर रहे हो तो ओविसली यहां पर comparatively temperature थोड़ा कम है यहां temperature आपका ज्यादा है तो वेपर्स जब उपर की साइट जाएंगे तो temperature कम होने की वज़े से क्या हो जाएगा WAS जाएंगे और यहांगे और कशने हो कर लिक्वील्ट किवह में बन जाएंगे तो 20 ल्ची फार्प कहता है जहसे हीट करते हैं और यह refinery gas का आपका बहुत जगह यूज़ होता है जैसे LPG LPG आप घर में यूज़ करते हैं, home में यूज़ करते हैं, refinery gas इंडस्ट्री में भी यूज़ की जाती है, चीक हैं, अब 20 degree Celsius से temperature और rise करेगा, और बढ़ेगा तो वो पहुँचेगा 30 degree Celsius पे, अब इन वेपर्स को जो वेपर्स उपर पहुँचे हैं, यहां पर इनको condense करना start कर देते हैं, condense होगा तो वो liquid form में जाएगा, और liquid form में इसको यहीं पर ही ले लेंगे और वो होगा आपका petrol, तो petrol का आपका use आपको पता ही है, आप car में करते हो, motor cars में करते हो, तो यहां पर वो वेपर्स उपर की तरफ जाएगे, उपर गए और उपर temperature कम है, तो condense होगा, condense होके liquid जो मिलेगा, वो होगा आपका नैप्था, नैप्था को आप बोलते हो, petrochemicals, आपने synthetic fibers में पढ़ा होगा, पेट्रो केमिकल्स यूज़ करके fibers बनाया जाते हैं, तो यह यहां से लिए जाते हैं, फिर से temperature increase करेंगे, तो 180 degree Celsius पहुँच जाएगा, तो वहाँ पर फिर से condense करके, जो liquid form में आपको product मिलेगा, वो होगा kerosene, kerosene, stoves, और lamps में आपको पाता ही है, इसका use, लेकिन इसका एक और use है, jet aircraft में, उसका as a fuel use किया जाता है, kerosene, aeroplanes वगेरा में kerosene डाला जाता है, तो टेंपरेचर 260 degree Celsius पहुँचेगा, तो इसके वेपर को condense करके, जो liquid मिलेगा वो आपका, डीजल, डीजल आपको पाता है, heavy motor vehicles में use होता है, 340 degree Celsius पहे जो वेपर कंडेंस होके, liquid बनाएंगे, वो होगा lubricating oil, lubricating oil, lubrication के लिए use करते हैं, जैसे आप grease use करते हो, grease use करते हो, आपके cycle chain में डालने के लिए, so then, smoothly वो move कर सके, तो उसी तरह, industries वेगरा में, जो heavy machines होती हैं, उनको lubricate करने के लिए, lubricating oil use किया जाता है, 400 degree Celsius पहे जो condense होंगे, वेपर और जो liquid form में मिलेगा, वो fuel oil, जिनको आप use करते हो, ships में, ships में use किया जाते हैं, इस fuel oil को, ठीक है, ships हैं, power stations हैं, वहाँ use किया जाता है, इस fuel oil को, power stations में, और जैसे temperature increase करते हैं, तो एक last product मिलता है, आपको asphalt या bitumen, bitumen, road, जब आपने देखा होगा, जब road बनती है, road पर एक black color का, black color की चीज़ डाली जाती है, तो उसको bitumen बोलते हैं, road surfacing के लिए यूज करते हैं, paints में भी इसका यूज करते हैं, तो paint में भी यहाँ पर इसका यूज करते हैं, तो ये सारी चीज़े मिलती हैं, एक single oil से, crude oil से, जो कच्चा तेल आपने, C में से निकाला था, वहाँ से ये सारी चीज़े मिलती हैं, और ये सब चीज़े मिलती हैं, at different temperatures, different different temperatures पे इनके वेपर्स बनते हैं, क्योंकि एक oil के अंदर, complete oil के अंदर, बहुत सारी चीज़े हैं, जो different different temperatures पे वेपर्स बनाती हैं, चीक हैं, तो वहाँ से ये वेपर्स बनते हैं, और condense करके, ये liquid जो मिलता है, ये आगे फर्दर यूस करते हैं, तो ये this is all about refining of petroleum, और fractional distillation of petroleum.